जी हाँ दोस्तों हमारे हिमेश जी को मिला एक और एचीवमेंट माले कि धमाके पर धमाके किये जा रहे हैं तो क्या है वो एचीवमेंट प्लीज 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 ये पूरा वीडियो जरूर देखे और अगर आप रियल हिमेश फैन है तो आपको गर्व होगा जिस तरीके हिमेश जी वापस आगिए जिस तरीके वो दौर वापस आगया है अभी तक तो हिमेश जज मेंट मेलोडीस धूम मचाये था लेकिन अब हिमेश जज जश्मिय जी खुद आगे निकल के आ रहे हैं तो क्या है वो खबर तो प्लीज मेरा पूरा वीडियो ज़रूर देखे मेरे चनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन भी दबा दे आगे आने ले अपडेट्स के लिए तो देखते हैं पूरा वीडियो आईए हुज़ूर चलाते हैं आप पे अपने इस वीडियो का सुरूर जी हां दोस्तों मैं हूँ आपका संदीब मोरे और आप देख रहे हैं संदीब बॉली वोल्ड जी हां दोस्तों जैसे कि आपने थमनेल पे देखा कि इस दिवाली इंडिया के नंबर वन ब्रैंड शाओमी को मिला हिमेश रिश्मया जी का साथ जी हां मतलब बहुत बड़ी बात है कि शाओमी जैसी कंपणी ने हमेश रिश्मया जी को अपना ब्रैंड अमच्डर बना दिया अगर अभी एक नया गाना लॉन्च हो है दिवाली विद एम आई माने कि क्या गाना है और अब इस गाने में देखें हमेश रिश्मया जी कितने स्मार्ट लग रहे हैं में जी ने एक्टिंग की है ओ माई गॉड और सबसे बड़ी बात में बता दू कि ये गाना हिमेश इश्मेश जी ने ही लिखा है और इनका म्यूजिक भी हिमेश जी का है और आवाज भी हिमेश जी की है मदब आप देखिए ये गाना किस तरीके से कंपोस किया गया है सबसे पर याद इस गाने की लिख की में बात बता दू इसमें इतना अच्छा किया है दिवाली रड्मी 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 सेलिब्रेट करेंगे मदब जुवा पे चड़ जाता है पार्टी ट्रैक इसको बना दिया गया है मुझे आज तक किसी ब्रैंट का इतना अच्छा सौंग नहीं लगा जिस तरीके ये हिमेश जी ने बनाया और इसमें आपको बॉबी देवल जी नजर आएंगे जो कि एक डीजे का किरदार निभ डीजे बन जाई लेकिन वहाँ पे देखें कि बॉबी देवल को भी कैसे रिप्रेसेंट किया गया है वो भी काफी अच्छे लग रहे हैं इस लूक में बड़ी बड़ी दाड़ी है और बॉबी देवल यार मैं उनको इस तरीके से वहाँ पे बोला जाता है उनकी पुरानी टीवी, स्मार्ट फोन, स्मार्ट बैंड, सभी चीजों का नाम आ गया है और यह गाना यार लगी रहा है कि किसी बैंड के लिए यह तो रियल ट्रैक लग रहा है और मैंने आपसे बोला था कि हमेर्शमिया जी सर्प्राइज करने वाले हैं यह पहला सर्प्राइज आ चुका है अभी आगे आने आले समय में आपको बहुत से सर्प्राइज मिलते जाएंगे और दोस्तों मुझे तो लग रहा है कि पहली बार ऐसा हुआ इंडिया में कि कोई म्यूजिक कंपोजर, सिंगर, एक्टर और साथ में मतलब गाना भी गा रहे हैं और साथ में परफॉर्म भी कर रहे हैं ते क्यूट भी लग रहे हैं पहली बार मैं देख रहा हूं कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट किसी म्यूजिक कंपोजर को मिला है कि इंडिया के नमरन ब्रैंड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है अभी तक यह रहा है मैं ने देखे थे लेकिन चलो वह तो बात अलग थी मैं रहान जी से कंपेर नहीं कर रहा हूं लेकिन ह हिमेज जिस तरीकेसे कर रहे हैंएं ऐक्टिंग भी कर रहे हैं सिंगिंग भी कर रहे हैं गाली रइस चाहिं को पता दूम मैं जैसे ब्रांड उसकोन को नहीं मिल सकता और हिमेज जी ने इसको बखू भी निभाया है तो हिमेज जी I am feeling proud कि हम आपके फैन है और मुझे तो बहुत बहुत अच्छा लगा और आपको इस सॉंग कैसा लगा इसके बारे में जरूर बताएं और हां दोस्तो मुझे यह बताएं कि यह जो दिवाली के माई से लही यह तीन अक्टूबर से आइधिंग साथ या नौ अक्टूबर तक चल लही है तो आपको हिमेज जी का यह सॉंग कैसा लगा तो यह थी एक निवसी में से रिलेटेट माने कि आप लोग बहुत खूश हुए होंगे और अभी मैं गारंटी दे रहा हूं मैंने पिछली बार भी बोला था बहुत बड़ा सर्प्राइज आभी इससे बड़े बड़े सर्प्रा आपको हुए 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 हुए